नमस्ते। आजकल क्या होता है, खाने के बाद छाती में जलन होती है। खाने के बाद तुरंत भी होगी, थोड़ी देर के बाद होगी। और आप तो जानते हैं ना, कोई नींबू पानी पिलाओ, ये करो वो करो, थोड़ा सा कम भी हो सकता है उससे, लेकिन ये दवा तो नहीं है पक्की। ये क्या है, टेंडेंसी बंद होनी चाहिए और पचन सुधरना चाहिए पूरा। तो ये हमें देखना है। इसके लिए यहाँ एक बहुत आसान तरीका है, आसान रेसिपी है। खाने के बाद छाती में जलन, हाँ, उसके लिए बना रहे। ये क्या है, इसमें थोड़ा घी ला डालना, और ये घी जो है प्योर घी और आयुर्वेदिक घी, इसका तो मैंने एक video भी दिया था। ये घी में गाय को किसी तरह की दवा नहीं दी गई है। गाय हमारी देसी है। दूध को एक सौ सौ डिग्री के ऊपर दस डिग्री ऐसे गर्म किया है, उसका मिला के फिर दही जमा के मथन करके जो मक्खन आएगा उसका घी बनता है, वो उसको हम आयुर्वेदिक घी कहते हैं। ये इसमें बिल्कुल ऐसे ऊपर नहीं जाना, ब्रांड पर कई ढाबे पर लिखता है प्योर घी, प्योर घी का हमें कुछ लेन देन नहीं है। ए टू घी, हमारा ए टू का लेन देन नहीं है, हमारा तो देसी गाय का घी चाहिए। तो ये घी ले लिया और घी के अंदर ये कुछ मुनक्का जो है वो पाँच छः मुनक्का ऐसे डाल दिए और इसको बराबर सेक लीजिए। ये सेकने के बाद जो है वो टेस्ट के लिए इसके अंदर ये थोड़ा सा शक, नमक है सेंधा, वो थोड़ा डाल दिया। ये शक्कर है, पाउडर शुगर है, ये थोड़ी डाल दी और ऐसे करके ये फिर फिर बराबर मिलाया और इसको भोजन के बाद खाना है। और देखिए मज़ा क्या है, छाती में गले में जो जलन होती है वो तो कम हो ही जाएगी, पेट भी साफ होगा। तो ये बहुत अच्छे है कि घरेलू इलाज। और मुनक्का घर में मिलेगा, घी घर में मिलेगा, नमक है और शक्कर है, बाहर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। और ज़रूर लेना। और जिस दिन आप कहीं बाहर गए और बाहर जो कलर डालते हैं ना, उसका इमीडिएट जलन आएगा, इसलिए थोड़ी देर के बाद भी आ सकता है, या वो अंदर फिर अच्छा नहीं है पेट के लिए वो कलर, तो बाद में ऐसे ही तबीयत ख़राब होती है। या रात को आधी रात में फिर जलन जैसा लोग घबरा जाते हैं कि हार्ट ना हो, तभी भी ये फ़ायदा करेगा। और ये करके इमीडिएटली फ़ायदा हुआ, आराम से नींद आ गई, पेट साफ होता है ऐसे लगा तो ठीक है। और जलन बढ़ता गया और कोई पेट फूलता, फिर डॉक्टर के पास सलाह लीजिए। अभी दूसरा एक तरीका एकदम घरेलू, इससे भी अधिक आसान, अजवाइन जो है ना, ये ओवा अजवाइन जिसको बोलते हैं, ये बिशप सीड या कुछ ऐसे ऐसे नाम है इंग्लिश में। तो अजवाइन एक कटोरी में ले लीजिए पूरा, ये पूरा अजवाइन जो है ऐसे कटोरी में पूरा डाल दिया। अजवाइन के बाद जो है ये सूखा नारियल है, मुझे कद्दूकस है, ऐसे करके पूरा। और ऐसे देखेंगे तो फ्रेश है, लेकिन बहुत दिन सुखाया हुआ नहीं है, इसके अंदर का तेल उड़ गया तो फ़ायदा कुछ नहीं है। बाज़ार में जो मिलता है ना, इसको ऐसे सूखा सूखा पेपर कटिंग लगता है उसको, वो सूख गया है। तो ये जो नारियल है वो सूखा नारियल का जो आती है ना, मतलब नारियल तोड़ा, पानी पी लिया, उसका अंदर से निकाल के रख दिया धूप में, फिर आहिस्ता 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 वो कठिन हो जाता है। और ये जो है, या तो पक्का नारियल पेड़ पर ही कभी कभी ऐसे बन जाता है, अंदर से पकी हुई ऐसी वाटी कटोरा निकलता है। तो इसका कद्दूकस करके ये बनाया देखिए। और ये कद्दूकस जो है दोनों अलग-अलग रोस्ट कर दें हैं इसको, मतलब ये पहले कढ़ाई में डालिए, सुगंध आनी चाहिए, थोड़ा रोस्ट कलर भी चेंज होगा और मज़ा आएगी। ऐसे होने के बाद ये अजवाइन जो है वो भी डालिए। कोई बच्चा खेलता हो अपना साथ में लिए है या तो घर में कहीं इधर उधर है, तो ज़रा पहले बताइए कि मैं अभी अजवाइन को रोस्ट कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो थोड़ी केयर करें, डिस्टेंस रखें। अजवाइन से थोड़ी खांसी जैसे ये रोस्ट करेंगे तो वातावरण में थोड़ा सा अजवाइन का स्वाद तो फिरेगा ही, घूमेगा। तो ये आधा चम्मच मिश्रण जो है इसका, फिर ये मिश्रण करना, इसके लिए टेस्ट के लिए आप थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं ये जो है इसमें। और ये इसे फर्स्ट क्लास बॉटल में भर के रखिए, आधा चम्मच घर के सब लोग ले सकते हैं। और देखिए क्या है, पेट में वायु की तो तकलीफ नहीं होगी, और मेनली क्या है, छाती में जलन बिल्कुल नहीं होगी और डर नहीं लगेगा। आराम से आप आगे अपना काम कर सकेंगे, आधी रोटी ज़्यादा भी खा सकेंगे। नमस्ते।